हाँ जी दोस्तों, तो एमएल इंटरव्यू सीरीज का अगला प्रश्न आपके सामने उपस्थित है। भैया वो बोल रहे हैं डीबी वर्सेस आईबी, मतलब क्या? Dependent variable versus independent variable. बड़ी फंडामेंटल टर्म्स है दोस्तों। ये प्रश्न अगर आपको पूछा जाए तो उसका क्या उत्तर, क्या आंसर आपके दिमाग में होना चाहिए, वो बस कुछ ही मिनटों में आपके सामने मैं पेश करने वाला हूं with the help of relatable example, some visualisation. So make sure कि आप इस वीडियो को अंतिम सेकंड तक देखें ताकि आपको अपने इस प्रश्न का उत्तर मिल सके। चलो शुरुआत करते हैं एग्जाम स्कोर से। जी हाँ, Engineering एग्जाम देके आ गए भैया आप। अब उसमें कुछ स्कोर तो निकलता है ना, फाइनल स्कोर 100 में से 90, 80, 70 कुछ तो भैया निकलता है। तो ये स्कोर किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये जो स्कोर पैरामीटर है ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है भैया आपने 5 मिनट्स Engineering के वीडियो देखे हैं या नहीं। ये डिपेंड करता है लेट से आपने बुक, टेक्स्ट बुक जो होती है ना अपने सब्जेक्ट की, वो रेफर की है या नहीं। लेट से वो डिपेंड करता है आपने नंबर ऑफ आवर्स जो पुट इन किए हैं, नंबर ऑफ आवर्स कितने आपने स्टडी किया, 5 घंटे, 4 घंटे, लास्ट नाइट में 10 घंटे, कितना भैया आपने यहाँ पे पढ़ाई किया है, वो नंबर ऑफ आवर्स भी यहाँ पे काउंट आउट हो सकते हैं। साथ ही साथ यार अपन यहाँ पे एक और चीज ले सकते हैं, जैसे कि आपने यहाँ पे अटेंडेंस वाला फंडा भी ले लेते हैं। चलो अटेंडेंस वाला भी एक और फंडा ले लेते हैं, एक और फैक्टर ले लेते हैं कि आपकी रिस्पेक्टिवली कॉलेज में अटेंडेंस कितनी रही है, क्या उसके ऊपर भी आपका स्कोर डिपेंड करता है, हाँ या ना, वो वाला भी फंडा जो है अभी अपन देखने वाले हैं। तो अगर गौर से आप ऑब्जर्व करोगे तो इसे मैंने Dependent Variable के अंदर लिखा है और इन सब चीजों को Independent Variable के अंदर लिखा है, और यही एक्चुअली उसका ट्रू मीनिंग है। इन सब रिस्पेक्टिव फैक्टर्स पे आपने 5 मिनट्स Engineering के वीडियो देखे या नहीं, आपने उस रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट की टेक्स्ट बुक जो है रेफर की या नहीं, आपने कितने आवर्स की स्टडी की है, आपका अटेंडेंस कितना है कॉलेज में, ये जो रिस्पेक्टिव आपके सारे फैक्टर्स है उसके ऊपर आपका एग्जाम स्कोर डिपेंड कर रहा है। तो ये आपके सारे फैक्टर्स Independent Variable कहलाते हैं और ये वाला फंडा आपका Dependent Variable कहलाता है क्योंकि इनके ऊपर ये डिपेंड करता है। अब ऐसे बहुत सारे होंगे, यहां पे 5 मिनट्स Engineering के दो वैल्यूज होंगे, यस नो यस नो, आपने जो बुक रेफर किया यस नो यस नो, यहां पे 5 6 7 घंटे का यहां पे आंकड़ा होगा, यहां पे 75, 80%, 90% का आंकड़ा होगा। अब इनके कॉम्बिनेशन जो है एक रिस्पेक्टिव आपको स्कोर देंगे, इनके अलग-अलग कॉम्बिनेशन। लेट्स से हमारे, अ, लाइक कॉलेज में हजारों 2000 बच्चे हैं तो उनके अलग-अलग कॉम्बिनेशन होंगे, उनके अलग-अलग स्कोर जो है वो यहां पे दिए जाएंगे। तो ये रिलेशन आपको जानना है, समझना है। एक और रिलेटेबल एग्जांपल रखता हूं। लेट्स से आपकी एक कंपनी है, अब कॉलेज से पास आउट हो गए बढ़िया स्कोर लेके, अब आपने अपनी खुद की कंपनी शुरू की और उसको एक साल हो गया। अब आप जानना चाहते हैं कि मेरा एनुअल प्रॉफिट कितना है, एक साल जो भी हुआ है मेरे कंपनी को, मुझे आप उसका प्रॉफिट जानना है और प्रॉफिट किसके ऊपर डिपेंड करता है वो पहले जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो प्रॉफिट किसके ऊपर डिपेंड करता है, लेट्स से यार, number of employees, number of employees जो आपके लाइक you know company में काम कर रहे हैं, कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं, कितने नंबर ऑफ आवर्स के लिए काम किया जा रहा है, वर्किंग आवर्स बराबर है, और साथ ही साथ कितने नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स जो है उसके ऊपर काम किया गया है, क्योंकि अल्टीमेटली ये फैक्टर जो है वो आपका एनुअल प्रॉफिट जो है डिसाइड करेंगे। अगर नंबर ऑफ एम्प्लॉइज लेट से ज्यादा है तो ज्यादा काम होगा तो ज्यादा प्रॉफिट होगा, नंबर ऑफ आवर्स ज्यादा है तो ज्यादा काम होगा, ज्यादा प्रॉफिट होगा। अगर नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स आपने इंटेक ज्यादा लिया है तो भैया ज्यादा सेल्स होगा, ज्यादा प्रॉफिट होगा। तो ये फंडा कहीं ना कहीं आपका इंपैक्ट कर रहा है आपके इस Dependent Variable पे, क्योंकि प्रॉफिट आपका डिपेंड करता है इन रिस्पेक्टिव फैक्टर्स पे। इतना सिंपल सा वो मामला है, ज्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। एक विजुअलाइजेशन के थ्रू आपको समझाता हूं। आपके समक्ष कुछ इस प्रकार से डेटा सेट मौजूद होगा, उसमें बहुत सारे आपके रिकॉर्ड्स जो हैं, ऑब्जर्वेशंस जो हैं, सैंपल्स जो है, सिंपल भाषा में बोलूं तो रोज जो है मौजूद होंगे। But here we are talking about the attributes, variables. ये आपका वेरिएबल है, जो कॉलम है ना उसे अपन वेरिएबल बोलते हैं, एट्रीब्यूट बोलते हैं, फीचर बोलते हैं, बहुत सारे नाम है भैया, ठीक है। अब यहां पे अगर आप गौर से देखेंगे तो ये x1, x2, x3, x4, it's nothing but these like you know, आप ऐसे सोच सकते हैं ये पांच Independent Variable है, और ये आपका y जो है ये आपका Dependent Variable या टारगेट वेरिएबल अपन कहते हैं। यहां पे जो आपका y रहेगा, लेट्स से स्कोर रहेगा, वो आपका डिपेंड करेगा कि आपने 5 मिनट्स Engineering के वीडियोस देखे या नहीं, वो आपका डिपेंड करेगा आपने बुक रेफर की है या नहीं, वो डिपेंड करेगा आपने कितने घंटे के लिए स्टडी किया है, वो डिपेंड करेगा आपका अटेंडेंस कितना है। तो इन सभी फैक्टर्स के ऊपर आपका रिस्पेक्टिव वाई, जिसे अपन डिनोट करते हैं विद वाई, जो कि आपका टारगेट वेरिएबल होता है, Dependent Variable होता है, कुछ इस तरीके से आपको नॉर्मली सिनारियो जो है वो एमएल के जगत के अंदर देखने को मिल जाएगा of these two fundamental terms, dependent variable and independent variable. Hopefully प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। अगर मिल गया होगा तो भैया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वाचिंग this video.